दोस्तों, himguard ro scale में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वाटर फ़िल्टर का बहुत ही एक अहम पार्ट, जिसको हम गेट FTING भी कहते हैं, NIPPLE भी कहते हैं, और इसको अलग-अलग भाषा में अलग-अलग एरिया में कोई NIPPLE कहता है, कोई चिड़ी कहता है। यहाँ से पानी की सप्लाई वाटर फ़िल्टर को दी जाती है। ये वो पार्ट है जो पानी की सप्लाई को बंद करता है या चालू करता है। अब मेन क्वेश्चन हमारे पास ये आता है कि क्या हम आरओ FTING के लिए ये चिड़ी यूज़ करें या फिर ये पार्ट मेटल की यूज़ करें। अगर हम ये करते हैं तो इसका हमें फ़ायदा ये है कि इसमें पाइप डालना भी आसान है, अगर टूट जाए तो खुद चेंज कर सकते हैं और निकालना भी। लेकिन दूसरी जो मेटल की FTING है, इसमें पाइप थोड़ा टाइट करना मुश्किल हो जाता है, कई बार उंगली पे चोट भी लग जाती है। सेकंड, इसका जो ड्रॉबैक है वो ये है कि जैसे जैसे टाइम निकलता जाता है तो ये यहाँ से टूटने का ख़तरा बना रहता है। और फ़ायदा ये है कि ये ईज़िली ऑन ऑफ हो जाती है, पानी की सप्लाई ऐसे ऑन कर सकते हैं तो ऐसे ही आराम से बंद कर सकते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा हमें जोर लगाना पड़ता है। और अगर इस तरफ की थ्रेडिंग की बात करें तो दोनों की ऑलमोस्ट सेम ही होती है। अब अगर कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट वाइज ये सस्ती होती है और ये थोड़ी क्योंकि मेटल की है तो महंगी होती है। लेकिन ओवरऑल अगर आप फ़िल्टर को बार-बार चालू नहीं करते हो, बंद नहीं करते हो यहाँ से, फिर आप ये यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आप डेली बंद करते हो और चलाते हो तो ये थोड़ा बच्चों से चलाना फ़िल्टर मुश्किल हो जाएगा। वहाँ आपको ये चिड़ी लगानी पड़ेगी, क्योंकि ये आराम से इसका नॉर्मल ये थोड़ी ईज़िली रोटेट हो जाता है इसका लीवर। लेकिन जैसे जैसे यूज़ करते जाते हैं फिर ये ख़राब होने के चांस इसके बढ़ जाते हैं और ये हमें दोबारा बदलनी पड़ती है। तो इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि जब भी आप गेट FTING यूज़ करें, अगर आप डेली ऑन ऑफ कर रहे हैं, यहाँ से पानी की सप्लाई बंद कर रहे हैं और चला रहे हैं, फिर आप ये यूज़ करें। अगर कभी-कभी आप इसको बंद करते हो जब घर से बाहर जाते हो तो फिर आप ये कर सकते हो। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और आपके लिए कौन सी बेहतर है गेट FTING ज़रूर बताइएगा। और चैनल हमारा ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, himguard ro scale, और वाटर फिल्टर के रिलेटेड आपको हर जानकारी मिलती रहेगी। Thank you.